नमस्कार मैं आज से इस पाठा काफ सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार परिक्षा प्लस में शाषन के द्वारा जो है उत्तर प्रदेश और अधिनस्चेन सेवा आयोग में जो समूख और गा की भरतियां हैं उनके रिक्त पदों के विवरन का अधियाचन मा मागा गया है और कहा गया है कि 15 दिन के अंदर को जो भी आपके रिक्त पद हैं गाव और खा के जिनकी वी वेक si येसे सवोल्व रखिये समूख की जो वेक से है वा लोग से वायोग के द्वारा होग Karma की जो आधिनस्चेन से वा आयोग से होनी है कि जिस भी संस्था कर त्रू होना है उनको ये पदो का अधियाचन 15 दिन के अंदर आपको भेजना है उसी पर ये पेपर कटिंग है और इसी पर एक सासना देश भी जारी हुआ है वो सासना देश भी मैं आप लोगों को दिखा दूँगा बोला गया सासन ने यहां पर आपको थोड़ा सा मैं ब्रा प्रस्ताव उत्तर प्रदेश लोक सेवायोग और उत्तर प्रदेश अधिनस्टर सेवायोग को कई इस अधियाचन पर्टल के माध्यम से भेजने की स्थिती संतोज जनक नहीं है इसे लिग देखते हुए सासन सभी भी भागों को निर्देश दिया है कि वे इस अधिया सूंदेश जारी कर दिया गया है नोडल आधिकारी नामित करते हुए NIC से यूजर आइड़ी और पासवर्ड अधिकतम एक सब्ता में पराप्त कर ले मतलब जो भी आपके बिभाग है अपना बिभाग अपना आईडी और पासवर्ट जो है एनाइसी से प्राप्त कर ले और उसके बाद से वह ऑनलाइन जो पोटल है उसके थुरू आप अपने रिक्त पदों का अधियाचन जो है भेज सकते हैं उसका मैं पूरा का पूरा सच्ची उतरप्रदेश सासन समस्थ विधा बिभाग अध्यक्ष कारण आद्यक्ष उत्तरप्रदेश भी आउग अधियाचन पोटल के माध्यम से अधियाचन भेजे जाने के संबंध में यह पूरा का पूरा लेटर दिया गया है मानने मुख्यमंत्री का राढ़े ड़ता कारवाई कर ली गई है परन्तु पोटल के माध्यम से अधियाचन प्रेसित किये जाने के संबन में कि तब कारवाई की प्रगति संतोजनक नहीं है तो बाकी सब अधियाचन पहुंचता है आपके आयोग में लोग से वायोग और अधियाचन से वायोग में तो आपको भरतियां जरूर देखने को मिलेंगी अभी आपके पोटल के थुरू अधियाचन ही नहीं पहुंचा है 15 दिन के अंदर अधियाचन को माना गया है तो आपको कहीं नहीं लोग से वह आयोग के भी भरती आपको देखने को मिलेगी और कुछ भरतियां आपको अधिनस्चेंज से वह आयोग के अंतरगत मिलेंगे और जैसे कुछ अपडेट मिलता है हम जरूर आपके समक्षाएंगे कोई दिक्कत कोई समस्या हो तो आप वीडियो के कमेंड में हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपके समस्याओं का समधान किया जाए और इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद